बहुत दिनों बाद जाके टाइम मिला है सारस पच्छी को जासे इतना प्रिसान है कि हम क्या बताएं बहुत याद आती हो इसकी और वो पहले मेरे घर से समस्पूर पच्छी बिहार लेकर गया जाया गया वो पूरी कहानी आज आप लोगों को बताते हैं पहले मेरे घर से समस्पूर पच्छी बिहार लेकर जाया गया वो जो मेरे घर से लगभग दूर होगा पचास किलो मेटर वहां पर उसको रखा जाता है और रखने के बाद एक दिन बाद जब उसके खुलोई में छोड़ा जाता है दूसरे दिन तो वो मुझको फोजते हुए निकल पड़ती है वहां से समस्पूर से काफी दूर निकल कर एक गाउं में जब कुछ लोग दिखाई देते हैं तो वहां नीचे आती है तब तक उसको जंगली कुट्ते घेर लेते हैं फिर एक लड़का उसकी जान बचाता है और वो जान बचाने के बाद वो अपनी जान ना घढ सकती थी तरु और उसके बाद फिर वहां से इसको फिर दुवारہ समस्पूर के वन विभाग के लोग आते हैं और ले कर जाते हैं इसको बंद कर देते हैं ले जाके एक किचन में उसके बाद फिर किचन में बंद करने के बाद लगबग 72 गंटे वो किचन में बंद रहती है और बंद रहने के बाद फिर वहां से अपने जो परकिरिया होती है कोई प्रितिया करते हैं अपन खिलाने फिलाने की वो खाना नहीं खाती वो खोट तड़कती रहती है फिर बीच में एक दिन लखनौ से चिडिया घर वाली गाड़ी आती है लखनौ की और उसको ले जाकर लोगों को लगता है कि लखनौ चिडिया घर ले जा रहे हैं पर उसको ले जाकर कानपूर वा वहां उसको फिर कॉरंटीन किया जाता है लगभग पंदरा दिन के लिए और अभी पंदरा दिन नहीं होने चार दिन हुए है उसको सिर्फा चार या पांच दिन हुए है और चार पांच दिन में काफी वह दूबला हो चुका है कल हम गए थे मिलने उससे कानपूर और तो वहां हमने देखा कि उसको एक छोटे से फिजडे में कैद किया गया हुआ है एकदम छोटा सा है और कुछ खाने के लिए आइटम उसके रखा हुआ था तो हम लोगों को मिलने तो नहीं दिया गया उससे पर CCTV कैमरा में दिखाया गया माननी राष्टी एक्थिछ अखल कि मैं और वी चीडिया घर भिउना पर वो चीडिया घर जो हमारे हिसाप से वह इसके लिए सही नहीं है कि साअरस के लिए हमारे दोस्त के लिए क्योंकि वहां इसको तलावी छेतर पसंद है जहां पानी हो और चुडिया घर में छोटी से उसमें बंध है, हम उम्मीद करते हैं, वन विभाग से, सासन से, कि 15 दिन कॉरिंटीन करने के बाद उसको रिक्वेस्ट है, फिर से उसको आजात कर दिया जाए, जहां दिल करें, वहां उसको आजात कर दिया जाए, सबसे पहले मैं कहना चाहू जैसे कि मेरे घर के पास में जो खेथ हैं, जंगल टाइप का है, वहीं ले जाकर फिर उसको आजात कर दिया जाए, हमको नहीं जहें, मैं पाले नहीं था उसको, वो मेरा दोस्त है, तो उसको जो है, वहीं ले जाकर छोड़ दिया जाए, आजात कर दिया जाए, फिर उसका जहां दिल करेगा वहां आएगी जाएगी और कैसे कैसे थोड़ा तवियत भी खराब लग रही है क्योंकि सिर बहुत देश से दर्द कर रहा है हो गया है 21 तारीक से कभी ठीक से सोई नहीं है कभी एक गंटा कभी दो गंटा कभी तीन गंटा बस बाकि मेरी आखों आखे देख किम जूब कि वहाँ तो अधीड वाओं नहीं कहाता है कि वह खाना पका हुआ हो खाता है वह उसको अच्छा खाना दे रहे हैं ख़ाना उबल अबल वजसे सबजी दोटी डाल चावल सब खाता है तपी तुर साइद उन लोग ने पने और अबले आलो देना चालो किया खाना खाने लगा मेरे सामने एक शीची टीवीत दिख रहा था थोड़ा सखाया था उसने परेसान था है यह तो साफ साफ देखा जा सकता था वह परेसान था अअ और वह भूखो दिन हो गया जब से वो घर से निकला है ले जा जा गया है 21 तारीक से अब लोगों को बता दू तब से हम भी घर नहीं गए हैं अपने बाहरे बाहर हैं और जो है सोचते हैं घर जाएंगे तो उसकी और याद आएगी तो ही दर्वाजे पर क्या होगा कैसे होगा सबन में देखते हैं क्मेंट में की ज़रूर बताईएगा सारस बच्चे मिलना चाहिएगी नहीं और मेरे दोस्त के लिए दुआ करिएगा सब लोग कि वो जहां भी रहे जैसे रहे ठीक रहे बाकि जैसी अपडेट हो रहे हैं आप लोगों को देंगे अपना खियाल लगे जब लोग